Hello everyone, welcome back to my channel. आज के वीडियो में हम बनाएंगे चाप butter मसाला। आजकल जो है चाप सबकी फेवरेट है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। इसके लिए मैंने जो है ये soya chaap ले ली है। इनको मैंने पानी में बॉईल कर लिया है एक चम्मच नमक डाल के। और अब जो है मैं इनकी स्टिक्स को रिमूव करूँगी और 15 मिनट तक इसको हम फुल फ्लेम पे उबालेंगे ताकि इसकी स्टिक्स जो हैं ईज़िली निकल जाएं। आप देख सकते हैं इनकी स्टिक्स जो हैं ईज़िली से हट, आसानी से हट रही हैं। और अब मैंने इनको पीसेस में कट कर लिया है और अब जो है मैं इनको फ्राई करूँगी। इसके लिए मैंने ये तेल लिया है और तेल अच्छे से गर्म है और मीडियम फ्लेम पे हम इसको फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा फुल फ्लेम पे नहीं करेंगे, नहीं तो जो है चाप हमारी बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन हो जाएगी। हमें इसको मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा इनको गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। फ्राई करने से क्या होगा कि चाप जो है अंदर से अच्छे से खुल जाएगी और फिर जब इसमें जब मसाला भरेगा तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और ये हमारी चाप जो है अच्छे से जो है फ्राई हो गई है। मीडियम फ्लेम पे हमने इनको फ्राई कर लिया है और अब मैं इनको निकाल लेती हूँ। और अब जो है मैं इनको मैरिनेट करूँगी। ये मैंने जो है butter लिया है, ये टेन रुपीज़ वाला butter है, ये मैंने इसमें डाल दिया है पूरा। और इसमें जो है मैं एक चम्मच जो है malai डालूँगी और दो से तीन चम्मच जो है मैंने इसमें दही डाली है। और अब जो है मैं इसको मिक्स कर लूँगी। चाप हमारी गर्म है तो butter जो है इजीली मेल्ट हो जाएगा। थोड़ा सा नमक डाला है, थोड़े से चिली फ्लेक्स डाले हैं और थोड़ा सा जो है इसमें हम चाट मसाला डालेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग जो है हमने जो है सारी चीज़ें जो है डाल दी हैं और मिक्स कर लेंगे अब हम इन चीज़ों को। और इसको जो है हम एक घंटे तक जो है फ्रिज में रख देंगे ताकि ये अच्छे से जो है मैरिनेट हो जाए। फोर्टी टू सिक्सटी minutes तक हम इसको जो है मैरिनेशन के लिए रख देंगे। और इसके लिए जो है अब मैं ये अदरक, लहसुन और हरी मिर्च ले लेते हैं और ये चार से पाँच जो है टमाटर हैं, इनको हम इनका पेस्ट बना लेंगे। ये टमाटर है और अदरक, लहसुन और हरी मिर्च लिया है मैंने, इनको जो है मैं पीस लेती हूँ। और तब तक जो है हम खड़े मसाले रेडी कर लेते हैं। ये दालचीनी है, तीन से चार लौंग ली है और तीन छोटी इलायची ली है और आधा चम्मच हल्दी डलेगी इसमें। और ये आधा चम्मच जो है भुना हुआ जीरा पाउडर है और दो चम्मच जो है ये धनिया पाउडर डलेगा इसमें।
और एक चम्मच जो है ये काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तो ये सब मसाले हम डालेंगे इसमें और खड़े मसाले भी इसमें हमने देख लिए हैं। और ये टमाटर, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च हमने पीस लिया है। और दो से तीन बड़े चम्मच जो है मैंने कढ़ाई में तेल डाल दिया है। तेल के गर्म होते ही जो है मैं इसमें चार जो है बड़े बड़े प्याज जो है मैंने काट लिए हैं, वो डालूँगी मैं इसमें। प्याज को जो है हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। प्याज जो है देखिए पिंक हो गए हैं और यहाँ पर जो है गोल्डन ब्राउन हो गए हैं और मैं इसको जो है अब निकाल लूँगी मिक्सी में। प्याज जो है गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, इसको जो है मैंने मिक्सी में निकाल लिया है और थोड़ा सा पानी डाल के जो है मैं प्याज का जो है पेस्ट बना लूँगी। प्याज का जो है हमने पेस्ट बना लिया है और अब जो है मैंने इसमें खड़े मसाले अपने डाले हैं इसी तेल में। दालचीनी है, लौंग है और इलायची है और टमाटर, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट भी इसमें डाल दिया है। और इसको हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसका तेल जो है अच्छे से निकल नहीं जाता। थोड़ा सा आधा चम्मच जो है मैं इसमें नमक डाल देती हूँ। और बाकी मसाले तो हमारे रेडी ही पड़े हुए हैं, हल्दी, धनिया का और जीरा पाउडर और धनिया पाउडर। और देखिए तेल तेल निकलने लग गया है टमाटर में से और ये मसाले जो है मैंने इसमें डाल दिए हैं। मसालों को हम मिक्स कर लेंगे। इसमें जो है इस सब्ज़ी में यही एक सस्पेंस है कि जो हमने प्याज का पेस्ट बनाया था वो हम पहले नहीं फ्राई करेंगे, क्योंकि हमने पहले जो है प्याज अच्छे से फ्राई कर लिए थे। पहले हमें टमाटर फ्राई करने हैं, उसके बाद जो हमने ये जो प्याज का पेस्ट बनाया था ये डालना है। ये अब मैं डाल रही हूँ प्याज का पेस्ट जो हमने बनाया था। बस अब हम इन सबको जो है मिक्स कर लेंगे। टमाटर हमारे पहले से ही पक चुके हैं और ये प्याज भी हमने जो है पहले पका लिए हैं, तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। मसाला हमारा मिक्स हो गया है, देखिए तेल निकलने लग गया है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। और अब जो हमारी मैरिनेटेड चाप है वो हमने इसमें डाल दी है। हमें इसमें अब और कुछ भी नहीं डालना है, कोई मतलब मलाई, कोई क्रीम की नीड नहीं है इसमें, क्योंकि मैरिनेशन के टाइम ही हमने सब कुछ इसमें डाल दिया था। और अब हम इसको मिक्स कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी जो है हम डालते रहेंगे इसमें, ताकि इसकी ग्रेवी जो है, इसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी अच्छी बन जाए।
बहुत ही आसान है इस चाप को बनाना, बटर मसाला चाप है ये, बहुत ही टेस्टी लगती है। आजकल जो है घर में सबको अच्छी लगती है ये चाप, तो आप भी जो है ज़रूर बनाइए घर में इस तरीके से, बहुत ही टेस्टी लगेगी आपको ये। एक चम्मच मैंने इसमें गरम मसाला डाला है। गरम मसाला जो है हम थोड़ा सा लास्ट में ही डालते हैं, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और थोड़ी सी जो है मैं इसमें kasoori methi भी डालूँगी। तेल जो है हमारा निकलने लग गया है और kasoori methi भी जो है मैंने इसमें डाल दी है। और हमारी सब्ज़ी जो है बनके रेडी हो गई है। देखने में ही कितनी अच्छी लग रही है ये। एक बार आप इस तरीके से इस चाप बटर मसाला को बनाएंगे तो इसी तरीके से ही आगे बनाते रहेंगे, क्योंकि बहुत ही टेस्टी लग रही है ये। देखिए कितनी इजीली जो है चाप जो है कट गई है और इसमें जो है अंदर तक जो है मसाला भर रहा है, खुल चुकी है अंदर से चाप। फ्राई करने से चाप जो है खुल जाती है। और हमारी सब्ज़ी जो है बनके रेडी हो गई है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video.